हाय एवरीवन, आप सबको फिर से एक और न्यू वीडियो पे बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में देखिए यहाँ हम वॉल हैंगिंग डिज़ाइन बनाएँगे और इसमें हमने ये ऊल से घंटी का डिज़ाइन बनाए हैं। और देखिए इसमें हमने ये वाइट कलर का बड़ा मोती और ये गोल्डन कलर का उसे छोटा मोती लगाए हैं, जो कि दिखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को हम बनाना शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए देखिए फोर प्लाई का ऊल लिया है और 2.5 पॉइंट mm का क्रोशिया हुक लिया है। सबसे पहले इस तरह का एक मैजिक रिंग बनाएंगे। देखिए अब हम चेन बनाएंगे, वन टू थ्री। अब उसी रिंग के अंदर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। फर्स्ट का थ्री चेन को भी एक डबल क्रोशिया से काउंट करेंगे और ये देखिए two double crochet, one chain लेंगे। फिर से उसी मैजिक रिंग के अंदर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और ये टू, वन चेन लेंगे, टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू। इसी तरह से फाइव टाइम्स हमें बनाना है। ये देखिए फोर टाइम्स बना है और एक बार हम बनाएंगे वन चेन लेके टू डबल क्रोशिया बनाएंगे। अभी फास्ट वाले हुए ऊल को टाइट खींच लेंगे इस तरह से और वन चेन लेंगे और ये फास्ट का थ्री चेन के ऊपर से इसको अटैच करेंगे। देखिए यहाँ से इस तरह से स्लिप स्टिच से अटैच करना है। फिर से उसके आगे ये डबल क्रोशिया के ऊपर से स्लिप स्टिच बनाएंगे और देखिए ये वन चेन का गैप में से भी एक और स्लिप स्टिच बनाएंगे, one two three, three chain लेंगे और सेम उसी जगह से वन चेन के गैप में से वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन चेन लेंगे, फिर से सेम उसी जगह से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और ये टू। अब उसके आगे वाले ये वन चेन के गैप में से फिर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन और ये टू, वन चेन लेंगे, सेम उसी जगह से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू। अब देखिए उसके आगे ये वन चेन के गैप में से फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। वन टू, वन चेन लेंगे और फिर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए सेम उसी तरह से ये राउंड को हम कंप्लीट बना लेते हैं। चलिए हम बना के दिखाते हैं। ये देखिए हमने आगे तक बना लिया है। अब हम ये थ्री चेन के ऊपर से इसको अटैच करेंगे। इस तरह से स्लिप स्टिच से अटैच कर देंगे। दो और स्लिप स्टिच बनाएंगे उसके आगे। और देखिए ये जो एक्स्ट्रा वूल है इसको अच्छे से नोट लगा लेंगे और बाद में हम इसको कट कर देंगे। अब देखिए टू और स्लिप स्टिच बनाएंगे, एक ये डबल क्रोशिया के ऊपर से और ये एक चेन के गैप में से। देखिए one two three, three chain लेंगे और सेम उसी तरह से फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन चेन का गैप रखेंगे और फिर से सेम उसी जगह से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू। अब देखिए उसके आगे ये वन चेन का गैप में से हम फिर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे और बीच में वन चेन का गैप रखेंगे और फिर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए चलिए इसी तरह से ये राउंड भी हम कंप्लीट बना लेते हैं और फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए सेम उसी तरह से यह राउंड भी हम कंप्लीट बना लिए हैं। फिर से अटैच करेंगे और ये स्लिप स्टिच बनाते हुए आगे तक जाएंगे वन चेन के गैप तक। देखिए यहाँ से फिर से हम थ्री चेन लेंगे और वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन चेन लेंगे, फिर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए अब फिर से उसके आगे ये वन चेन के गैप में से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, बीच में एक चेन रखेंगे, फिर से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे।
इसी तरह से ये राउंड भी चलिए कंप्लीट बना लेते हैं और फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए हमने आगे तक बना लिया है। आप देखिए ये थ्री चेन के ऊपर से इसको अटैच करेंगे इस तरह से स्लिप स्टिच से और दो स्लिप स्टिच लेके आगे तक जाएंगे इस तरह से और थ्री चेन बनाएंगे और सेम उसी जगह से फिर से वन डबल क्रोशिया लेंगे, वन चेन लेंगे और सेम उसी जगह से टू डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू, जैसे हम पहले बनाए थे सेम उसी तरह से बनाना है। चलिए इसी तरह से ये राउंड भी हम बना लेते हैं और फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए फास्ट ये थ्री चेन के ऊपर से इसको अटैच कर देंगे इस तरह से। ये देखिए one two three four five, five round ये डिजाइन हमने बना लिया है। अब उसके आगे देखिए इस तरह से स्लिप स्टिच बनाएंगे और अब हम चेन बनाएंगे वन टू थ्री। अब सेम उसी जगह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए one two three four five six और फर्स्ट का थ्री चेन मिलके हमारा सेवन डबल क्रोशिया बन गया है। अब देखिए यहाँ पर इस तरह से वन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और उसके आगे वन चेन के गैप में से डबल क्रोशिया बनाएंगे। One two three four five six seven. अब देखिए यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। चलिए इसी तरह से यहाँ पर, यहाँ पर और देखिए यहाँ पर पांच बार हम डिजाइन बना लेंगे और यहाँ पर अटैच कर देंगे और इस तरह से यह हमारा डिजाइन कंप्लीट बन जाएगा। ये देखिए हमने आगे तक बना लिए हैं और जो ये एक्स्ट्रा ऊल था उसको हमने कट कर दिए हैं। चलिए अब हम आगे का डिजाइन बनाएंगे। और ये देखिए ये पुराना चूड़ी है, उसके ऊपर से हम ये ऊल का डिजाइन बनाएंगे। एक हुक नॉट बनाएंगे इस तरह से और देखिए ये चूड़ी में इस तरह से अटैच करेंगे।
और देखिए एक बार क्रोशिया से ऊल को लेना है और इस तरह से निकाल लेंगे चूड़ी के पीछे से और सबको इस तरह से एक साथ अटैच करेंगे। ये देखिए फिर से उसी तरह से बनाना है। ये देखिए इसी तरह से आगे तक तो चलिए बना लेते हैं और फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए हमने आगे तक तो बना लिया है। अब देखिए अब इसको फास्ट में हम अटैच कर देंगे।
ହୁଁ
ये देखिए
ହୁଁ ହୁଁ
इस तरह से अटैच कर देना है और एक चेन लेके ऊल को कट कर देंगे और एक्स्ट्रा ऊल को पीछे से खींच लेंगे
ହୁଁ ହେଇଛି ଏମିତି କହୁଥିନି ସବୁ
इस तरह से और एक्स्ट्रा ऊल को कट कर देंगे। अब हम इसमें ये वुलन का जो हमने घंटी बनाए थे उसको अटैच करेंगे। इस तरह से सुई और धागा लेना है और देखिए और इसमें एक इस तरह से मोती लेंगे और देखिए इस तरह से धागे को निकाल लेंगे। ये देखिए अब ये बड़े साइज का वाइट कलर का मोती को लगाएंगे। अब हम ये देखिए ये छोटे साइज का मोती को इस तरह से लगा लेंगे। देखिए चलिए इसी तरह से हम मोती को लगा लेते हैं। ये देखिए हमने इस तरह से ये मोती को लगा लिया है। अब हम इसको अटैच करेंगे और इसी तरह से ये देखिए येलो कलर से भी उससे छठा बनाए हैं, दो बनाए हैं उससे छोटे। और फिर से हम देखिए ये ग्रीन कलर से और दो छोटे साइज का बनाए हैं। ये देखिए इसको हम इस तरह से अटैच करेंगे इसके ऊपर से। चलिए हम अटैच कर लेते हैं। देखिए इस तरह से क्रोशिया से इस तरह से निकाल लेना है और अच्छे से नोट लगा लेंगे इस तरह से। देखिए और ये एक्स्ट्रा ऊल को पीछे से खींच लेंगे और कट कर देंगे। और ये देखिए इसी तरह से सारे ये लोरियां हमने अटैच कर दिए हैं और ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इसी तरह से बना के आप अपने दीवार में लगा सकते हैं। Thank you for watching.